उत्तरप्रदेश के बरेली में 21 जन्वरी को हुए संजीव गर्ग महाबीर प्लाइबूड इंडर्स्ट्रीज परसा खेड़ा के मालिक का शब कार में संदिग्य हालत में मिला था आई आई ए बरेली चैप्टर का एक प्रतिनिदी मंडल नीरज गोयल के नितुरत में स्पी आरे से मिला एस्पी राजकुमार अगरबाल ने दो तीन दिन में केस को खोलने का आस्वासन दिया आई आई ए ने कहा कि आज तक पुलिस प्रशासन द्वारा संजीव हत्याकांट केस को नहीं खोला गया है इस बज़े से हमारे उद्धोग्मियों में भय का माहौल बना हुआ है अगर उद्धैमियों के साथ इस तरह की घटनाए होंगी तो उद्धैमी अपने परिवार वव्यवशाय को कैसे सुरक्षित महसूस करेगा संजीव गर्ग हत्याकांट का खुलासा खुलवाने की मांग जिससे इस घटना का अनावरण हो सके अपरादी को दंड बिले तनुष भसीन, मैं इंडियन इंडिस्टिस एसोसेशन का संजीव का परशा खेड़ा में प्लाइवूड का काम था मावीर इंडिस्टिस के नाम से इनकी फर्मती अच्छा कारोबार था इनका वहाँ पर और बहुत ही मृत भाशी और सभाव के बहुत अच्छे इंसान थे कभी किसी से कोई लड़ाई जगडा नहीं, कोई दुश्मान नहीं, कुछ नहीं और हमारी सरकार से, प्रशासन से, पुलिस से सबसे ये निवेदन है कि इसको शिग रती शिगर खोला जाए ताकि जो है जो एक भै का वातवरन मना हुआ है, वो खतम हो सके सुनीत मुना, पुपाद्यश आयाई ये बरेली, सारे उद्यमी लोग, संजीप भाई के मडर के केस का अभी तक कोई खुलासा ना होने के सम्मद में, को नहां संजीप भाई का मडर हुआ ता, जो कि आस्ता कभी खुलासा नहीं हो पाया है, और इनका सुबह हम लोगों को मालूम पड़ा था, और उसी दिन जिस दिन इनका क्रिमेशन हुआ था, क्रिमेशन के सारे उद्यमी साफ से मिलने आये थे, उस समय भी उनको हम लोगों ने विक्तिकत और सभी उद्यमियों ने मिल करके उनको ग्यापन दिया था, उनसे रिक्वेश्ट की थी, जिसका उनने दो-तिन दिन में खुलासा होने की गरंटी दी जो आज तक नहीं हो पायी है, और आज हम लोग फिर से उनको अपने विज्यापन देने आये, शीक ग्यादी शीर इसका खुलासा हो और हम सारे उद्यमी लोग अपने उद्यम को अच्छे तरीके से धंग से चला देका और हमारा विश्वास सरकार पर प्रिशाशन पर बना रहे है